सवाल ये है कि क्या पुनर जनम होता है और अगर होता है तो एक प्राणी के लिए एक जनम से दूसरे जनम में जाने का आधार क्या है वो क्या है जो किसी व्यक्ति को एक जनम से दूसरे जनम में ले जाता है अब अगर आप इसे समझना चाहते हैं तो आपको आप जो हैं उसके मेकानिक्स की थोड़ी समझ होनी चाहिए मैं उस मेकानिक्स की बात कर रहा हूँ जिससे एक इंसान का निर्मान होता है देखे जब आप कहते हैं कि मैं एक इंसान हूँ तो सबसे बाहरी रूप रेखा भौतिक शरीर की होती है योग में हम हर चीज को शरीर की तरह देखते हैं क्योंकि ये आपके लिए समझने में आसान है तो हम इस शरीर को पाँच आयामों या पाँच पर्तों के रूप में देखते हैं भौतिक शरीर को अनमाय कोश कहा जाता है, अनमाय कोश का मतलब है अन मतलब भोजन, ये भोजन शरीर है, अगले को मनोमाय कोश कहते हैं, जिसका मतलब है कि ये मानसिक शरीर है, तीसरे को प्रानमाय कोश कहते हैं, जिसका मतलब है उर्जा शरीर, भौतिक शरीर, मानसिक शरीर और उर्जा शरीर, ये तीनों आयाम भौतिक है, इनका भौतिक अस्तित्व है, भौतिक शरीर बहुत स्थूल है, मानसिक शरीर थोड़ा सूक्ष्म है, उर्जा शरीर और भी ज्याद सूक्ष्म है, लेकिन ये तीनों भौतिक हैं, जैसे कि लाइट बल्ब भौतिक है, आप द तो इसी तरह भौतिक शरीर, मानसिक शरीर और उर्जा शरीर सभी जीवन के भौतिक आयाम है इन तीनों आयामों पर कर्म की छाप होती है शरीर पर कर्म की छाप है, मन पर कर्म की छाप है और उर्जा पर कर्म की छाप है कर्म की छाप या कर्म का धाचा ही इन्हें एक साथ रखता है कर्म वो सिमेंट है जो आपको भौतक शरीर के साथ जोड़ कर रखता है कर्म बंधन है लेकिन साथ ही सिर्फ कर्म के कारण ही आप अपने शरीर में कायम रह सकते हैं और यहां हो सकते हैं यहीं पर आध्यात्मिक्ता मुश्किल लगती है क्योंकि अगर आप इसे हटाने की कोशिश करते हैं तो यह नहीं होता, अगर आप इसे जोड़ने की कोशिश करते हैं तो यह नहीं होता, आपको सिर्फ वहां होना होता है, अगर आप बस होते हैं तो यह एक पल की बात है अब अगले दो आयामों को कहते हैं विज्ञानमायकोश और आनंदमायकोश विज्ञानमायकोश अभौतिक है लेकिन भौतिक से संबंद रखता है ये एक बीच की अवस्था की तरह है आनंदमायकोश पूरी तरह से अभौतिक है तो विज्ञानमायकोश और आनंदमायकोश का मतलब है कि ये आनंद शरीर है अंदर एक आनंद शरीर है जो सौ प्रतिशत अभोतिक है इसका अपना कोई रूप नहीं है अगर उर्जा शरीर, मानसिक शरीर और भोतिक शरीर सही आकार में हैं केवल तभी ये आनंद शरीर को थामे रख सकते हैं अगर इन चीजों को निकाल दिया गया तो आनंद शरीर बस ब्रह्मान का एक हिस्सा बन जाएगा जिसे आप आत्मा कहते हैं वो असल में एक कलपना है इस माइने में कि लोग अभोतिक की कुछ सीमाओं का वर्णन आत्मा की तरह कर रहे हैं लेकिन आत्मा के लिए धांचा अभी भी आपका कर्म ही है अगर कर्म के धांचे को पूरी तरह से ढहा दिया जाए तो कोई आत्मा नहीं बच्चती हर चीज दूसरी हर चीज में विलीन हो जाती है जिसे महा समाधी या महा परिनिर्वान कहते हैं वो बस यही है कि आप धीरे धीरे समझ जाते हैं कि चाबियां कहां है और कर्म के धांचे को गिरा देते हैं ताकि आप सही माइने में खत्म हो जाएं जब कोई व्यक्ति मरता है, तो हम कहते हैं कि ये व्यक्ति नहीं रहा, ये सच नहीं है वो इनसान अब वैसा नहीं है जैसा आप उसे जानते थे, लेकिन वो अभी भी मौझूद है अगर आप कर्म के धांचे को 100% नश्ट कर दें, अब आप अस्तित्व में विलीन हो जाएंगे इसी को मुक्ति या महसमाधी, हिंदू परंपरा में इसे मुक्ति कहा गया है योग की परंपरा में इसे महासमाधी कहा गया है बौध जीवन शैली में इसे महापरी निर्वान कहा गया है अंग्रेजी में हम इसे आम तोर पर लिबरेशन कहते हैं मुक्ती का अर्थ है जीवन और जन्म और मृत्यू की प्रक्रिया से आजाद हो जाना मुक्ती का मतलब है शरीर और मन के बुन्यादी धांचों से आजाद हो जाना और इसके लिए कर्म का धांचा ही वो धागा है जो इन चीजों को एक साथ बांदे रखता है तो जब कोई इंसान मरता है तो जाहिर है कि भौत एक शरीर वो चीज है जिसे आपने धर्ती से उधार लिया था तो शरीर सिर्फ धर्ती है है ना आप समझे ये भौत एक शरीर बस धर्ती का एक टुकड़ा है जो अभी इस तरह उचल कूट कर रहा है लेकिन आपको इसके एक-एक पर्मानू को वापस करना होगा ब्याज नहीं लगेगा लेकिन आपको हर पर्मानू वापस करना होगा आपको एक भी पर्मानू ले जाने की इजाज़त नहीं है कोई भी नहीं ले जा सका भौत एक शरीर अलग होकर गिर जाएगा लेकिन आपके कर्मों की मात्रा के आधार पर आपका मानसिक शरीर और प्रानिक शरीर बने रहते हैं अगर कर्म का ढाचा बहुत तीवर है, अभी खत्म नहीं हुआ है तो इसे खत्म करना होता है अगर कर्म कमजोर हो गया है, क्योंकि ये अपना दौर पूरा कर चुका है तब वो बड़ी आसानी से दूसरा शरीर पालेगा अगर इसे नया शरीर पाना है तो इस धाचे की तीवरता को कम होना होगा, इसे निश्क्रिय होना होगा अगर ये बहुत तीवर है, तो ये नहीं खोच सकता इसे इंतजार करना होगा तो इनही को आप भूत कहते हैं कोई मर गया है, लेकिन उसके कर्म का धाचा अभी भी तीवर है क्योंकि वो अभी खत्म नहीं हुआ है अब उसे दूसरा शरी ढूणने के लिए काफी ज्यादा समय चाहिए वो अभी भी मौजूद है उसके कर्म का धाचा जितना ज्यादा तीवर होगा वो उतना ही ज्यादा दिखेगा या लोग उसको अनुभव करेंगे आपके चारों रैसे अंगिनत प्राणी है चाहे आपको पता हो या ना हो लेकिन उन में से अधिकतर को आप अनुभव नहीं करेंगे क्योंकि उनके कर्म खाली हो चुके है वो बस थोड़ा और खाली होने का इंतजार कर रहे है इससे पहले कि उन्हें एक नया शरीर मिले लेकिन अगर उनके कर्म बहुत तीवर है इसलिए लोगों ने आपको बताया है कि अगर किसी की अप्राकृतिक मौत होती है दुरगटना में या आत्महत्या से या किसी दूसरी तरह से तो वो भूत बन जाएंगे ऐसा नहीं है, हर कोई बनता है बस इतना है कि उन्हें आसानी से महसूस किया जा सकता है वो आपके अनुभव के लिए ज्यादा उपलब्ध है क्योंकि उनका कार्मिक धाचा ज्यादा तीवर है लोग ऐसे प्राणियों को थोड़ा ज्यादा अनुभव कर सकते है उनकी तुलना में जुबूढ़े होकर मरते है अगर कोई अपने इस जीवन के लिए निर्धारत कर्मों को पूरी तरह पूरा कर लिता है तो वो बस यूँ ही मर जाएगा बिना किसी बीमारी के बिना एक्सिडेंट के बिना किसी चोट के जब कोई व्यक्ति ऐसे मरता है बस यूँ ही तो वो कुछ घंटों में ही दूसरा शरीर पा जाएगा तभी इस परंपरा में कहा गया है कि अगर कोई अपना जीवन पूरा करके शांती के साथ मरता है तो ये मरने का सबसे अच्छा तरीका है क्योंकि उसे इंतजार नहीं करना पड़ेगा नया जीवन तुरंट शुरू हो जाएगा जब आप आध्यात्मिक मार्क पर चलते हैं तब हर आध्यात्मिक साधक का अंतिम लक्ष होता है कि वो इस पूरी प्रक्रिया को तोड़ना चाहता है या अगर इसे दूसरी तरह से देखें तो हम कह सकते हैं कि जिसे आप अभी अपनी आत्मा कहते हैं वो एक बुल्बुले की तरह है बुल्बुले की बाहरी खोल आपके कर्म का धांचा है अंदर हवा है मान लीजे कि आप बुल्बुला तोड़ देते हैं आप बुल्बुले को फोड़ देते हैं तो हवा कहां गई? आपकी हवा कहां गई? अब आपकी हवा जैसी कोई चीज नहीं है ये हर चीज का हिस्सा बन गई है तो अब जिसे आप आत्मा कहते हैं, वो कालपनिक है, क्योंकि आपके आत्मा या मेरी आत्मा या किसी और की आत्मा जैसी कोई चीज नहीं होती. अभी ये असीमित्ता, एक सीमित कर्म के धांचे में बंध है. तो इससे आपको ऐसा एसास होता है, जैसे कि ये एक अलग हिकाई हो. अगर आप उन चाभियों को अलग कर देते हैं, जो कर्म के धांचे को बानती हैं, तब ये बस ध्वस्त हो जाता है. तो मृत्यू के बाद का जीवन, अगला जनम, इस सारी बक्वास में विश्वास मत कीजिए. लेकिन अभी अगर आप यहां बैठते हैं, और बस अपनी आखें बंध करते हैं, आप साफ साफ देख सकते हैं, कि आप इस शरीर से परे भी कुछ हैं, है न? करते हैं, आप सकते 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 ह